और ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो खबर ले लेते हैं corona vaccine से जुड़ी। corona vaccine के इमरजेंसी इस्तेमाल को लेकर अब वैक्सीन निर्माता की निगाहें सरकार पर टिकी हैं। सीरम इंस्टीट्यूट की कोविशील्ड, Bharat Biotech की कोवैक्सीन और Pfizer ने corona vaccine के भारत में इमरजेंसी इस्तेमाल के लिए आवेदन दिया था। ड्रग्स कंट्रोलर बॉडी की एक्सपर्ट कमेटी अब इन आवेदनों का रिव्यू करेगी। तो जो कमेटी है वो इस पर रिव्यू करेगी। जो तीन कंपनियां हैं अपनी अपनी जो वैक्सीन हैं उनको लेकर भारत में इमरजेंसी इस्तेमाल की जो इमरजेंसी इस्तेमाल के लिए जो आवेदन दिया था उस पर जो कमेटी है वो आज एक अपना फैसला सुनाएगी। और वहीं corona vaccine को लेकर 80 देशों के दूत corona vaccine पर काम कर रही हैदराबाद स्थित दो Bio-Pharma कंपनी Bharat Biotech और बायोलॉजिकल ई लिमिटेड का दौरा करेंगी। विदेश मंत्रालय ambassadors और हाई कमिश्नर्स के लिए इस दौरे का आयोजन कर रहा है ताकि उन्हें रिसर्च और नए आविष्कारों से अवगत कराया जा सके। ये एक अहम बात है कि जो हैदराबाद है वहां का जो 80 देश के राजदूत है, दूत हैं, माफ कीजिएगा दूत हैं, वो दौरा करेंगे।